इसका जब हम गहदाई से आक्रन लेंगे इस पूरे विशाय का, यह जो 500 और 1000 के नोट को अब लीगल टेंडर नहीं मानते हैं, उसको थैंसर किये गए, पुरानी करेंसी नोट्स को और नए नोट्स इशु होंगे, हम समन्य था उसको दिमोनेटाइजेशन कहते हैं, तो अभी अभी कैंसर किये इसको इगल टेंडर के रूपे, आगे चलके यह नोट्स इमोनेटाइज होंगे, विकिर इसका जो सार है, अगर कोई एक लाइन में इसका कुछ सार समझ नकी कोई कोशुश करे, तो पहली बार इस देश में ऐसा मैसूस हो रहा है, कि इमानदार का सनमान और बेइमान का नुकसान हो, और ऐस जिर्व लाखो करोणों लोग हैं जो अपना टैक्स पे करते थे, जो इमानदार इसे हरे चीज़ जब खरीते थे, उसमें सर्विस टैक्स हो या एक्साइज जूटी हो या वैट हो या उक्रोई हो, एंट्री टैक्स, सभी टैक्स परके एक इमानदार व्यापार, इमानदार उद्भोगता के रूप में करोणों लोग इस देश में जीवन बतीत करते थे, लेकित साथ ही साथ देखते थे एक ऐसा भर्ग है, जो बेमानी से पैसा क्रमाता है, जो गलत काम काला बासारी करता है, और हमसे भी जादा अच्छा के और पता लगता है कि इस वैक्ते ने वही 100 रोड के वैक्ते लगा दी, ज hedge में तो इसके ठीला नहीं था, मार्केट में देंदा रही थी, घिर 100 रोड के फैक्ते कैसे लगी? कापित के हाँ से एक्विटी कहां से आई? कोई दुखानदार सोचता है कि मेरी दुखान से तो तो सेल कम हो रहा है, दूसरी दुकान से सेल जादा हो रहा है, क्योंकि वो पुरी तरी राट नहीं बढ़ता है, कच्छे में माल बेचता है, अलग-अलग प्रकार की चीज़े इस देश में चल रहे की और हम सब ने, और मैं इसमें अपने आपको भी शामिल करता हूँ, हम सब अपने साधारणता मान लिया था कि हमारा देश तो ऐसे ही चलता है, यह चलता है, अटिट्यूड था कि नहीं हम सब नहीं, सब चलता है, ऐसे ही चलता है, एक हमाने मानसिक स्थिती ऐसी थी कि यही होगा देश में बदलाव आई ही नहीं सकता है, एक साधारणता हम सब ने स कर लिया था कि करप्षन इस वी ओफ लाइप घ्रश्टाचार के बगाहिर कुछ काम हो निसकता है काला धान के बगाहिर जीवन अच्छा सुखी हो नहीं सकता है शादी ब्यावी नहीं हो सकती है काले धन के बगाहिर इस देश में ऐसा-सा महल आजकल पेखने सुने को मिल रहे है और मुझे लगता है कि इतना खड़ा नेड़ने लेने की शंकता रखने वाला प्रधान मंत्री शायद संतर साल में पहरी बार आए और मुझे में पता आगे हुआ है